श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो पे बात करेंगे, अगर आपका बिजनेस है, factory है या आप कोई भी जगह पे आप जॉब कर रहे हो तो वहाँ पे आप जो धन कमाने के लिए एफर्ट्स लगा रहे हो बट धन आपके घर में आता नहीं रहा। अगर आ रहा है तो उसका रास्ता आने से पहले हो जाता है। खर्च से ज़्यादा हमारा क्या होता है, आमदनी से ज़्यादा खर्चा होता है। तो ये सब वास्तु के ऐसे कारणों होता है जिसके कारण आपके घर के अंदर वास्तु दोष के कारण धन की समृद्धि में वृद्धि नहीं होती। तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे, सबसे पहले तो धन आप जिस स्थान पर रखते हो, कैश बॉक्स, उसको किस तरह से डिज़ाइन करना है, उसको कौन सी दिशा में रखना है, उसमें ऐसे कौन से धार्मिक यंत्र रखने हैं जिससे कि आपके बिजनेस के अंदर, जॉब के अंदर या आपकी factory में धन समृद्धि में वृद्धि हो। क्योंकि ये भी एक लॉजिक है, जहां आप लक्ष्मी का स्थान है वो स्थान अगर पॉजिटिविटी में नहीं है, सकारात्मक नहीं है, तो कैसे लक्ष्मी की आकर्षण बढ़ेगा और आपके धंधे के रोजगार के अंदर पैसा आएगा। आप काम कर रहे हो, जो काम नहीं कर रहे उनके लिए तो कोई सीधी सिंपल है, उनको समझ में आ रहा है कि हम मेहनत नहीं कर रहे तो पैसा कहाँ से आ रहा। पर जो दिन रात काम कर रहा है, सालों से दुकान में बैठता है, बहुत अच्छी जगह पे दुकान है, पहले धंधा अच्छा चल रहा था, अभी धंधा अच्छा नहीं चल रहा, बिजनेस के अंदर इतना इतना इन्वेस्टमेंट है, रिटर्न्स कुछ भी नहीं है, जॉब के अंदर इतनी मेहनत करता हूँ, पैसा तो आ रहा है, दिख रहा है, पर घर में टिक नहीं रहा। अनचाहे कोई भी खर्चे आ जाते हैं, चाहे वो कोई मरम्मत का खर्चा हो, चाहे बीमारी का खर्चा हो, या हमारे व्हीकल्स बिगड़ जाते हैं, हमारे कंप्यूटर बिगड़ जाते हैं, कहीं ना कहीं नुकसान आता है। तो इस नुकसान से बचने के लिए और घर के अंदर लक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए ये वीडियो अंत तक देखना। यहाँ पे आपको वैदिक के ऐसे उपाय दिखाएंगे, ऐसा लाइव वास्तु दिखाएंगे जो आप कर सकते हो। खाली एक श्रद्धा की जरूरत है, कुछ लागत नहीं लग रही, कोई बड़ा खर्चा नहीं है। ये कोई भी इंसान अपने जीवन में करेगा तो उसको कुछ ना कुछ फायदा होगा, पर उसको श्रद्धा और सबूरी रखनी पड़ेगी, तो इसका इंस्टेंट रिजल्ट भी मिलेगा। तो फ्रेंड, सबसे पहले हम बात करते हैं, जब भी आप घर के अंदर तिजोरी रखो तो तिजोरी को वेस्ट साउथ वेस्ट यानी डब्ल्यू एस डब्ल्यू वहाँ पे स्थापित करो और वहाँ पे इस तरह से इसको स्थापित करो कि तिजोरी जब आप खोल रहे हो तो उसका जो मुख है वो उत्तर दिशा की तरफ हो। ये एक ऐसी दिशा है कि वहाँ पे आपको सेविंग मिलेगी। और अगर आप पश्चिम दिशा में भी, वेस्ट जोन में भी अगर तिजोरी रख रहे हो, कैश अलमारी रख रहे हो, चाहे दुकान है, factory है, तो वहाँ पे भी आपको गेन प्रॉफिट मिलेगा। वास्तु के अंदर 16 डायरेक्शन है, वहाँ पे हर डायरेक्शन का एक गुण धर्म है, वहाँ पे वो एनर्जी है, वो देवता है जो आपको जीवन के अंदर सपोर्ट करते हैं। अगर आप पश्चिम दिशा में या नैऋत्य कोण की पश्चिम दिशा में या पश्चिम दिशा में तिजोरी नहीं रखोगे तो उस दिशा के जो देवता है वहाँ से जो आपको धन लाभ कराने वाले हैं, गेन प्रॉफिट कराने वाले, आपकी बचत कराने वाले, उससे आप वंचित रहोगे। खास ये देखना है कि तिजोरी कहाँ रखनी है। मेटल भी इसमें इंपॉर्टेंस है, बट अगर मेटल में हम नहीं जाएंगे, खाली एक स्थिति आप पकड़ लीजिए तो बहुत ही अच्छा फायदा होगा। और तिजोरी के ऊपर कोई भी प्रकार का वेट मत रखना। हम क्या करते हैं, हमारी कैश बॉक्स के ऊपर हम कुछ भी वेट, वेट रख देते हैं। जब हम दुकान के अंदर होते हैं तो लंच बॉक्स रख दिया, हमारा लैपटॉप रख दिया, तो ये आपको समझते जाओ कि वेट नहीं रखना, नहीं तो आपको धन की वृद्धि नहीं होगी। धन आएगा खाली काम चलाने का, घर चलाने का और पेट भरने का। जो कहते हैं ना लग्जरियस लाइफ और घर में आगे बढ़ने के लिए जो धन चाहिए वो धन आपको प्राप्त नहीं होगा। तो फ्रेंड्स ये हो गई तिजोरी की व्यवस्था। अब इसमें क्या वैदिक उपाय कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि हिंदू धर्म के अंदर कुबेर भगवान जो धन के देवताओं के धन के खजांची है, जो फाइनेंस मिनिस्टर कह सकते हैं इनको, कि ये जो देवताओं है उनके धन की रक्षा करते थे। तो कुबेर यंत्र की स्थापना इस तरह से आपको कुबेर यंत्र मार्केट से प्राप्त हो जाएंगे। ये आप एक परचेस कर लीजिए, पूजा पाठ करवा लीजिए और इसकी स्थापना आपके घर की तिजोरी में करना है। किस तरह से, भगवान कुबेर को समृद्धि का प्रतीक माना जाता है, इस वजह से दिवाली के एक दिन पहले भगवान कुबेर की पूजा भी की जाती है, जिससे धन लाभ मिल सके। आप देखोगे तो दिवाली में ये पूजा भी विशेष की जाती है कुबेर की लक्ष्मी पूजन के साथ। आप घर में धन के आगमन को बढ़ाना चाहते हो तो आपके घर की तिजोरी में एक कुबेर यंत्र जरूर रखना चाहिए। कुबेर यंत्र तिजोरी की तरह धन को आकर्षित करता है। तिजोरी के दरवाजे पर भीतर या बाहर की तरफ एक श्री यंत्र चिपकाइए, जिससे घर में धन ज्यादा मात्रा में आएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको हम वापस बता देते हैं, हमें पूजा पाठ करा के एक कुबेर यंत्र तिजोरी में रखना है और साथ ही साथ अगर आप श्री यंत्र भी एक लेके आते हैं तो दरवाजे के बाहर या अंदर श्री यंत्र भी आप चिपका सकते हो, जिससे धन की वृद्धि होगी, धन आपकी तिजोरी तरफ खींचा चला आएगा। ये एक बहुत ही सटीक उपाय है, करना पड़ेगा, सालों से हो रहा है। हमारे बुजुर्ग लोग करते थे कि घर में श्री यंत्र, कुबेर यंत्र की स्थापना करते थे। जैसा जैसा मॉडर्न युग आया ये सब यंत्र लुप्त हो रहे हैं। इस यंत्र की आप विधि विधान से पूजा पाठ करा के अगर तिजोरी में, अलमारी में जहाँ धन रखते हो वहां रखोगे तो हंड्रेड परसेंट आपको मुनाफा होगा, बेनिफिट होगा। दर्पण, वास्तु के अंदर दर्पण का भी बहुत महत्व है। मिरर जो कोई भी एनर्जी को सोलह गुना बढ़ा देता है। अगर मिरर आप एक छोटा सा मिरर जिसमें हमारा चेहरा दिखता है वो लक्ष्मी को भी आकर्षित करता है। अगर वो मिरर आप कैश बॉक्स में रख देंगे तो वहां पे सोने पे सुहागा हो जाएगा। तो ये किस तरह से है दर्पण? वास्तु के अनुसार यदि आप घर की तिजोरी में एक छोटा सा दर्पण रखते हैं तो ये आपके धन को बढ़ाने में मदद करता है। तिजोरी में रखा दर्पण आपके धन को दर्शाता है और एक दोहरी छवि बनाता है। आपने कैश बॉक्स में या तिजोरी के अंदर उत्तर दिशा की दीवार पर शीशा लगाना चाहिए या इसके भीतर एक छोटा सा शीशा जरूर रखिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ हम आपको बता दें कि आपकी जो तिजोरी है उसमें एक छोटा सा दर्पण आप रखेंगे तो यहाँ की जो चार दीवार है, तिजोरी की भी चार साइड है, चार डायरेक्शन में, उसमें उत्तर दिशा की डायरेक्शन में एक दर्पण रखिए या दर्पण चिपका दीजिए या रख दीजिए, तो वो क्या धन को दोहराता है, यानी उसका छवि को बढ़ाता है, जिससे ऐसे लॉट ऑफ धन यानी बहुत ही विपुल मात्रा में ऐसा दिखता है दर्पण की होने की वजह से कि वहां पे धन की संख्या ज्यादा है। ये एक इमेज होता है, ये एक आपको दिखाई देता है, बट जैसा आप सोचोगे, जैसी आप छवि करोगे, वो छवि धीरे धीरे हकीकत में परिवर्तन होगी। तो आप कैश बॉक्स के अंदर छोटा सा दर्पण लगाएंगे तो 100% आपके धन की वृद्धि होगी। ये भी एक बहुत ही सटीक उपाय है, विश्वास की जरूरत है। हल्दी की आंट, माता माता लक्ष्मी रानी को प्रिय हल्दी, हल्दी जहां होती है वहां लक्ष्मी रानी की कृपा होती है। माता लक्ष्मी रानी को सबसे प्रिय द्रव्य हमारे किचन के है अंदर है तो हल्दी की गांठ। अगर आप किचन के अंदर जो हल्दी यूज करते हैं, आजकल पाउडर फॉर्म हल्दी यूज करते हैं, पर आप किसी भी बर्तन में, कांच के बर्तन में हल्दी की गांठ रख देंगे, जो उसको हम यूज नहीं करते, बस उसकी उपस्थिति उपस्थिति हमारे किचन में होगी तो भी माता लक्ष्मी रानी की कृपा होगी। यहाँ पे ये हल्दी की गांठ हमें क्या फायदा कराती है? अपने कैश बॉक्स में कैश और ज्वेलरी को अलग-अलग सेक्शन में रखें। इसके अलावा तिजोरी के भीतर यहाँ पे ये बताया है कि आप जब भी धन समृद्धि के लिए आपकी तिजोरी में अंदर पैसा रखते हो और साथ में आपके आभूषण रखते हो तो वो दोनों को अलग-अलग विभाग में रखिए। पैसा अलग जगह और आभूषण अलग जगह, और उनका जो द्वार है वो तिजोरी का द्वार उत्तर दिशा में खुलेगा। और पूरी तिजोरी पहले ही हमने बता दिया है पश्चिम दिशा या नैऋत्य पश्चिम दिशा में रखिए, गेन प्रॉफिट मुनाफा या सेविंग के कॉर्नर में। तो यहाँ पे आपको सेक्शन विभाग अलग-अलग करने हैं। अपने कैश बॉक्स में कैश और ज्वेलरी को अलग-अलग सेक्शन में रखें। इसके अलावा तिजोरी के भीतर हल्दी की गांठ जरूर रखें। हल्दी के रंग को बहुत ही शुभ माना जाता है और ये धन को आकर्षित करने में मदद करती है। यदि आप हल्दी की गांठ को लाल या पीले कपड़े में लपेट कर रखते हैं तो ये आपके लिए और ज्यादा शुभ संकेत देती है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हल्दी का जो कलर है वो पीला कलर है। पीला कलर गुरु यानी जुपिटर को प्रेजेंट करता है। इसको आप चंद्र या लाल या लाल या सफेद, लाल या सफेद कपड़े यानी चंद्र या मंगल के जो कलर है उसके कपड़े में आप अगर आप इसको रख के तिजोरी में रख देंगे तो यहाँ पे आपको दोहरा फायदा होगा, बहुत ही शुभ फल प्राप्त होगा, क्योंकि ये माता लक्ष्मी रानी को प्रिय है। आपको आप विष्णु भगवान की असम कृपा होगी, भगवान विष्णु की प्रसन्नता प्राप्त होगी और भगवान विष्णु की प्रसन्नता के साथ साथ माता लक्ष्मी रानी के आशीर्वाद आपके धन धान्य बिजनेस के अंदर, जॉब के अंदर और factory के अंदर बरसेंगे। आप जो काम कर रहे हो वहां पे कोई भी प्रकार का वास्तु दोष है, ये आप कर रहे हो कि मेरा काम नहीं चल रहा, ये कोई भी प्रॉब्लम आप मत सोचिए, ये उपाय कर दीजिए। और जिसने समय बनाया है उस समय बनाने वाले को थोड़ा सा समय दे दीजिए, धीरे धीरे आपका समय चेंज होगा और आप भी एक धनवान की श्रेणी में आएंगे। वो धनवान जो पैसे का सदुपयोग कर सकेगा, अपने मौज शौक पूरे कर सकेगा, अपने सपने पूरे सक-, कर सकेगा और परिवार के लिए कुछ और कुछ ऐसी चीज़ें क्रिएट कर सकेगा कि उनके आने वाले भी परिवार की नस्लें एकदम सुखी है और वो जगत का कल्याण भी कर सकेगा। हमें भ-, धन कमाना है, धनवान बनना है, पर कैरेक्टर वाइज हमारे चारित्र से भी धनवान बनना है। तो ये सब जो चीज़ें हैं, ये पूजा पाठ की जो चीज़ें हैं, अगर उसको आप अपने रूटीन लाइफ के अंदर मिक्सअप करेंगे तो आपके पास जो धन आएगा ना, वो शुद्ध आएगा, बरकत वाला आएगा और घर के अंदर धन समृद्धि रहेगी। धन उसे कहते हैं जिस धन से आपके सपने पूरे हो, आपकी जरूरियात पूरी हो, पर वो धन नहीं है जो खाली पड़े रहता है और किसी भी चीज़ में यूज़ नहीं आता। तो ये एक बहुत ही छोटा सा उपाय है। उपाय आप तुरंत कर लीजिए, धीरे धीरे फायदा होगा। कमल का फूल, माता लक्ष्मी रानी को कमल का फूल बहुत ही प्रिय है। अगर माता लक्ष्मी रानी को हर शुक्रवार को आप एक, तीन, पाँच, सात, ग्यारह एक ही संख्या में कमल के फूल अर्पण करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपको धन वृद्धि, समृद्धि, रिद्धि सिद्धि के आशीर्वाद मिलते रहेंगे। तो यहाँ क्या उपाय है और आपको दिखा रहे। कमल का फूल देवी लक्ष्मी को प्रिय है, इसलिए आप तिजोरी के भीतर कमल का फूल जरूर रखें। बीच बीच में ध्यान रखें कि इस फूल को बदलते रहे। फूल तिजोरी की तरफ धन को आग, आगमन को बढ़ाने में मदद करता है। यानी फूल जो हम भी अगर तिजोरी में रखेंगे, ये नेचुरल फ्लावर, तो ये एक दो दिन में मुरझा जाएंगे। तो आपको यहाँ मुरझा मुरझा हुआ फूल कंटिन्यूटी नहीं रखना, उसको चेंज करते रहना। आप जब तिजोरी के अंदर कमल रखेंगे, दूसरे दिन चेक कीजिए, तीसरे दिन देखिए, अगर वो मुरझा रहा है, सूख रहा है तो चेंज कीजिए, नया रखिए। तो इससे क्या होगा, ताज़ा कमल का फूल माता लक्ष्मी रानी को बहुत ही प्रिय है, धन को आपकी तिजोरी की तरफ आकर्षित करेगा। ये आप बहुत ही इफेक्टिव चीज़ है। ये फल तिजोरी की तरफ धन को आगमन को बढ़ाने में मदद करता है। लेकिन सबसे ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात यह है कि आपको कभी भी तिजोरी के भीतर सूखा फूल नहीं रखना चाहिए। सूखा फूल धन को रोकता भी है। तो यहाँ आपको थोड़ा विशेष ध्यान रखना है। रखना है तो नेचुरल ताज़ा फूल रखिए, सुबह रखिए, शाम को निकाल दीजिए, या शाम को रखे तो दूसरे दिन सुबह को निकाल दीजिए। थोड़ा आपको केयर लेनी पड़ेगी। बाकी अगर ये भी अगर आपने उपाय कर लिया तो ये उपाय आपको बहुत ही फल देगा। जिनके घर में पैसा आ रहा है पर पैसा नहीं टिक रहा, धन नहीं आ रहा, दिन रात मेहनत कर रहे हैं, हमारा पिछला समय अच्छा था, अभी का समय अच्छा नहीं चल रहा, हमारी दुकान नहीं चल रही, factory नहीं चल रही, हमारी ये कोविड की महामारी के बाद हमारा धंधा बंद हो गया, नौकरी बदल गई, बहुत लॉट ऑफ फोन हमें रोज आते हैं, देश से आते हैं, विदेश से आते हैं। यहाँ हम सबको आपको एक ही बात कहेंगे, ये आप वास्तु को फॉलो कीजिए। वास्तु के अंदर महंगे महंगे यंत्र लगाने पड़ते हैं। अगर आपका समय नहीं है अभी पैसा खर्च करने का, तो आप ये छोटे छोटे उपाय ही करिए। ये छोटे लॉट ऑफ उपाय मेरी वीडियो में, मेरे YouTube चैनल पर आपको बहुत सारे ऐसे उपाय मिलेंगे। ये उपाय मैं उनके लिए ही बनाता हूँ जिनके पास अभी पैसा नहीं है, समय नहीं है, पर समझ आ गई है। पहले समय था पर समझ नहीं थी, तब वो वास्तु से विचलित रहते थे। क्या है, घर है ना, चलेगा, क्या होता है, कुछ नहीं होता, वास्तु में हम मानते नहीं है, ज्योतिष में हम मानते नहीं है, उनके अंदर समझ नहीं थी। अब जब समझ आ रही है कि सही में ये समस्या है, तो उनके पास धन नहीं है, समय नहीं है।
तो ये उनके लिए धीरे धीरे इसका यूज़ कीजिए और धीरे धीरे आपकी जीवन की समस्या का समाधान लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आप भी चाहते हो कि ऐसी वास्तु की और वीडियो देख सके तो आप भी हमें टॉपिक दे सकते हो। उस टॉपिक पे हम आपको एक वीडियो बना के दिखाएंगे, जिससे आपके टॉपिक से आप अपनी प्रॉब्लम्स आप खुद ही जो हो वो खुद ही है, एक आप व्यूअर्स खुद ही हमारे मार्गदर्शन है, उनके पास ही नॉलेज है, वही हमें आपकी समस्या हमें बताएंगे, तो उस समस्या का समाधान हम शास्त्रोक्त विधियों के द्वारा आपको बताने के लिए हम कुछ ना कुछ प्रयास करते रहेंगे। Thank you friends. Har Har Mahadev, Har Har Mahadev, Har Har Mahadev.